नमस्कार, मैं doctor Gopal Lohia, homeopath, acupuncturist and Bach flower therapist. आज हम डेंटिशनल प्रॉब्लम्स के लिए क्या होम्योपैथिक दवाइयाँ है उसकी जानकारी लेंगे। वैसे तो dentition ये एक नॉर्मल प्रोसीजर है, दांत आना कोई एबनॉर्मल नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ा बच्चे का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर उसको दांत आ रहे हैं जो कि छः से बारह महीने में आते हैं तो आपको उसे ज़्यादा नहीं खिलाना चाहिए। जब बच्चा अगर नहीं खा रहा है तो उसको ज़बरदस्ती उसका जो एक फ़िक्स डाइट है उतना देने की कोशिश करते हैं। उसको टीवी दिखाएंगे, उसको कुछ तो यहाँ वहाँ घुमाएंगे और उसको कोशिश करेंगे। लेकिन ध्यान रखिए, जब दांत निकलते हैं तो शरीर की पूरी एनर्जी दांतों को निकालने में लगी हुई होती है। डाइजेशन और इतर और बाकी जो क्रियाएं हैं उसमें एनर्जी कम होती है, इसलिए नेचर ही क्या करता है, भूख कम कर देता है ताकि थोड़ा कम एनर्जी लगे डाइजेशन के लिए। तो उस वक्त उनको हल्का खाना देना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा देना चाहिए कि जो उनको डाइजेस्ट हो जाए। और लिक्विड फूड ज़्यादा देना उनको, जैसे पेज वगैरह बनाते हैं या चावल का ऐसा थोड़ा पतला बना के, और जितना उनको चाहिए उतना ही दो। एक बार अगर वो नहीं बोलते तो मत दीजिए उनको। तो ये अगर आप करते हैं तो लूज़ मोशन की तकलीफ़ उनको बहुत कम होगी। दूसरा क्या ध्यान रखना है कि वो गम्स में उनको बहुत इरिटेशन होता है, तो कुछ ना कुछ चीज़ें अंदर डालते रहते हैं, तो उसके हाथ में ऐसी चीज़ें दो बॉइल्ड करके जो आती है आजकल dentition के टाइम, यहाँ वहाँ मत रख दीजिए उनको, थोड़ा बॉईल करके स्टरलाइज करके उसके आजू बाजू में रखिए, तो वही वो चीज़ उठा के मुंह में डालेगा। नहीं तो बच्चे कुछ भी उठाते मुंह में डालते, फिर वो गंदगी मुंह में जाती है, इन्फेक्शन होता है और डायरिया भी होता है। तो these are the commonest causes of diarrhoea. बच्चे बीमार पड़ते हैं उस टाइम पे, उसका एक कॉमन कॉज है। तो क्या करना है, बच्चा अगर बहुत ज़्यादा क्रैंकी हो जाता है उस टाइम पे, चिड़चिड़ करने लगता है और गोद में ही बैठना चाहता है, किसी के पास जाता नहीं है, मम्मी या पापा को छोड़ता नहीं है। अगर कोई बाहर का आदमी उनसे बात करता है, लालू लालू बेटा आ जाओ आ जाओ, तो एक रख देते हैं उनको, या ज़ोर से बोलते हैं जाओ ना, और रोना चालू कर देते हैं।
उसको क्या चाहिए उसको समझ में भी नहीं आता है। कभी बोला चॉकलेट दो, कभी रोना ही चालू कर देगा, बस रोते ही रहेगा, चुप ही नहीं बैठेगा, पता नहीं क्या चाहिए उसको। ऐसे बच्चों को कैमोमिला ये जादू की तरह काम करता है। कैमोमिला 200 आप एक डोज ही दे दीजिए, तुरंत बच्चा शांत हो जाएगा, हंसने लग जाएगा, सबके पास जाने लग जाएगा। जो हमेशा गोद में बैठे रहता था वो खेलने भी लग जाएगा। तो ये Homoeopathy की कमाल है। तो ये कैमोमिला मेडिसिन फिर बच्चों को डायरिया रहा तो भी चलता है, बुखार रहा तो भी चलेगा, कोई भी कंप्लेंट रही तो उसमें ये बहुत अच्छी तरह काम करता है। दूसरा मेडिसिन है कैल्केरिया कार्ब। कैल्केरिया कार्ब ये बहुत ही फेमस मेडिसिन है dentition के दौरान, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन तरीके भी कई बार यूज़ होते हैं। कैल्केरिया कार्ब के बच्चे मोटे रहते हैं, एकदम चब्बी बच्चे रहते हैं, पसीने से तरबतर रहते हैं, थोड़ा भी फैन बंद हो गया तो उनको बहुत ज़्यादा पसीना छूट जाता है। और इनको मिट्टी, चौक, ये वो मुंह में डालने की आदत रहती है, इनको अच्छा लगता है, ये ढूंढ ढूंढ के लाते हैं और वो खाते रहते हैं। इनका जो पसीना होता है या इनकी जो वोमिटिंग होती है या इनका जो लूज मोशन होता है, इनमें खटास रहती है इंडाइजेशन की तरह। जैसे खट्टी स्मेल अगर आती है तो कैल्केरिया कार्ब भी बहुत अच्छा मेडिसिन है। कैल्केरिया कार्ब देने से उसकी कंप्लेंट्स तो जाएगी ही, दांत भी बहुत जल्दी आ जाते हैं। फिर और एक मेडिसिन है पोडोफाइलम। पोडोफाइलम ये लूज़ मोशन में लगता है। हमेशा बच्चे को दांत के नीचे दबाने के लिए कुछ न कुछ ढूंढते रहता है, दांत उसके ऐसे पेन करते रहते हैं, हमेशा लेता है, मुंह में डालता है। और जो मोशन होती है कभी सफ़ेद कलर की, कभी येलो कलर की, कभी ग्रीन कलर की, कभी वाइट कलर की, इसे बार बार चेंज होते रहती है। और बच्चे का पेट सहलाओ तो बच्चा शांत रहता है, नहीं तो फिर रोते रहता है। तो पोडोफाइलम देने से ये सब कंप्लेंट्स उसकी फटाफट ख़त्म हो जाती है। अगर बच्चे को उल्टी हो, हो रही है और प्यास भी नहीं है लेकिन उल्टी हो रही है, खाने का भी मन नहीं कर रहा है, तो इपिकैक बहुत अच्छी तरह काम करता है। dentition के टाइम अगर बुखार है, बुखार में बच्चा एकदम लाल हो गया, 102-3 बुखार है और हमेशा गोद में है, लेके घूम रहा है, खेलना चाहता है लेकिन ताकत नहीं है, टीवी देखना चाहता है लेकिन उसमें उतनी ताकत नहीं है, तो बस मम्मी की गोद में ही बैठे बैठे उसको सुकून मिलता है। ऐसे बच्चे बेलाडोना के होते हैं।
तो ये इन शॉर्ट कुछ दवाइयाँ मैंने बताई है dentition के लिए। अगर ये आप फॉलो करते हैं, थोड़ा सा इनके बारे में पढ़ाई करते हैं, तो बच्चे का dentition एकदम स्मूथ हो जाएगा। एक बायो कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ आपको dentition के वक्त, जो आप छः महीने से शुरू कर सकते हैं। Biocombinationno21, ये एक स्पेसिफिक दवाई है dentition के वक्त। जो भी सॉल्ट शरीर में कम पड़ते हैं वो सॉल्ट इसमें से मिल जाएंगे और dentition बहुत इजी होगा। इसकी दो दो गोलियां आप दिन में तीन बार दे सकते हो। फिर हर एक कंपनी की homoeopathic दवाई है dentition के वक्त देने के लिए, बट मेरे हिसाब से एज पर सिम्टम्स अब अगर आप देते हैं तो दैट इज़ बेस्ट। तो ये था dentition के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर करना ना भूलें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।